C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय ग्यारह, Beejganit, पृष्ठ दो सौ चालीस। ग्यारह दशमलव एक, भूमिका। अभी तक हमारा अध्ययन संख्याओं और आकारों के साथ रहा है। अब तक हम संख्याओं, संख्याओं पर संक्रियाओं और उनके गुणों के बारे में पढ़ चुके हैं। हमने संख्याओं को दैनिक जीवन की विभिन्न समस्याओं को हल करने में उपयोग किया है। गणित की वह शाखा जिसमें हमने संख्याओं का अध्ययन किया, अंक गणित यानी अरिथमेटिक कहलाती है। हम दो और तीन विमाओं यानी डायमेंशंस वाली आकृतियां तथा उनके गुणों के बारे में भी पढ़ चुके हैं। गणित की वह शाखा जिसमें हम इन आकृतियों अथवा आकारों यानी शेप्स का अध्ययन करते हैं, ज्यामिति यानी जियोमेट्री कहलाती है। अब हम गणित की एक अन्य शाखा का अध्ययन प्रारंभ करने जा रहे हैं जो Beejganit यानी अलजेब्रा कहलाती है। इस नई शाखा जिसका अध्ययन हम प्रारंभ करने जा रहे हैं की मुख्य विशेषता यह है कि इसमें अक्षरों का प्रयोग किया जाता है। अक्षरों के प्रयोग से हम नियमों और सूत्रों यानी फॉर्मूलाज को व्यापक रूप में लिख पाने में समर्थ हो जाएंगे। अक्षरों के इस प्रयोग से हम केवल एक विशेष संख्या की ही बात न करके किसी भी संख्या की बात कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि अक्षर अज्ञात राशियों के स्थान पर भी प्रयोग किए जा सकते हैं। इन अज्ञात राशियों यानी अननोन्स को निर्धारित करने की विधियों को सीखकर हम पहेलियां यानी पजल्स और दैनिक जीवन से संबंधित अनेक समस्याओं को हल करने के अनेक प्रभावशाली साधन विकसित कर सकते हैं। तीसरी बात यह है कि ये अक्षर संख्याओं के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, इसलिए इन पर संख्याओं की तरह संक्रियाएं भी की जा सकती हैं। इससे हम बीजीय व्यंजकों यानी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस और उनके गुणों के अध्ययन की ओर अग्रसर होते हैं। पृष्ठ दो सौ इकतालीस। आप Beejganit को रोचक और उपयोगी पाएंगे। यह समस्याओं के हल करने में अति उपयोगी रहता है। आइए अपने अध्ययन को सरल उदाहरणों द्वारा प्रारंभ करें। ग्यारह दशमलव दो, माचिस की तीलियों से बने प्रतिरूप।
अमीना और सरिता माचिस की तीलियों से प्रतिरूप यानी पैटर्न बना रही हैं। उन्होंने अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों के सरल प्रतिरूप बनाने का निर्णय किया। अमीना दो तीलियां लेकर अक्षर एल बनाती है, जैसा कि आकृति ग्यारह दशमलव एक ए में दिखाया गया है। फिर सरिता भी दो तीलियां लेती है और उनसे एक अन्य एल बनाकर अमीना द्वारा बनाए गए एल के आगे रख देती है, जैसा कि आकृति ग्यारह दशमलव एक बी में दिखाया गया है। फिर अमीना एक और एल बनाकर आगे रख देती है और ये सिलसिला आगे जारी रहता है, जैसा कि ग्यारह दशमलव एक सी में बिंदुओं से दर्शाया गया है। तभी उनका मित्र अप्पू आ जाता है। वह इस प्रतिरूप को देखता है। अप्पू सदैव प्रश्न पूछता रहता है। वह इन लड़कियों से पूछता है, सात एल बनाने के लिए कितनी तीलियों की आवश्यकता पड़ेगी? अमीना और सरिता सुचारू रूप से कार्य करती हैं। वे एक एल, दो एल, तीन एल इत्यादि से प्रतिरूप बनाती रहती हैं और एक सारणी बनाती हैं। सारणी एक, बनाए गए एल की संख्या, आवश्यक तीलियों की संख्या एक, दो, दो, चार, तीन, छह, चार, आठ, पाँच, दस, छह, बारह, सात, चौदह, आठ, सोलह, डैश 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 डैश। अप्पू को सारणी एक से अपना उत्तर प्राप्त हो जाता है। सात एल बनाने के लिए चौदह तीलियों की आवश्यकता होगी। सारणी में लिखते समय अमीना यह अनुभव करती है कि आवश्यक तीलियों की संख्या बनाए गए एल की संख्या की दोगुनी है, अर्थात आवश्यक तीलियों की संख्या है बराबर दो गुणा एल की संख्या। आइए सुविधा के लिए एल की संख्या के लिए अक्षर एन लिखें। यदि एक एल बनाया जाता है तो एन बराबर एक है, यदि दो एल बनाए जाते हैं तो एन बराबर दो है, इत्यादि। इस प्रकार एन कोई भी प्राकृत संख्या एक, दो, तीन, चार, पाँच आदि हो सकती है। फिर हम लिखते हैं आवश्यक तीलियों की संख्या बराबर दो गुणा एन है।
पृष्ठ 242। दो गुणा एन लिखने के स्थान पर हम इसे दो एन लिखते हैं। ध्यान दीजिए, दो एन वही है जो दो गुणा एन है। अमीना अपने मित्रों से कहती है कि उसका यह नियम कितनी भी संख्या में एल बनाने के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या बता सकता है। इस प्रकार n बराबर एक के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या बराबर दो गुणा एक बराबर दो। N बराबर दो के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या बराबर दो गुणा दो बराबर चार। N बराबर तीन के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या बराबर दो गुणा तीन बराबर छह इत्यादि। ये संख्याएँ सारणी एक में दी हुई संख्याओं जैसी ही हैं। सरिता कहती है, यह नियम बहुत प्रभावशाली है। इस नियम का प्रयोग करके मैं सौ एल बनाने में आवश्यक तीलियों की संख्या भी बता सकती हूँ। एक बार नियम ज्ञात हो जाए तो मुझे प्रतिरूप खींचने या सारणी बनाने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। क्या आप सरिता से सहमत हैं? ग्यारह दशमलव तीन, एक चर की अवधारणा। उपरोक्त उदाहरण में हमने एल का एक प्रतिरूप बनाने में आवश्यक तीलियों की संख्या ज्ञात करने के लिए एक नियम ज्ञात किया था। नियम यह था, आवश्यक तीलियों की संख्या बराबर दो एन। यहाँ एन एल के प्रतिरूपों की संख्या है और एन के मान एक, दो, तीन, चार आदि हो सकते हैं। आइए सारणी एक को पुनः देखें। सारणी में एन का मान बदलता यानी बढ़ता जाता है। इसके परिणाम स्वरूप आवश्यक तीलियों की संख्या भी बदलती यानी बढ़ती जाती है। एन चर यानी वेरिएबल का एक उदाहरण है। इसका मान स्थिर यानी फिक्स्ड नहीं है। यह कोई भी मान एक, दो, तीन, चार आदि ले सकता है। हमने आवश्यक तीलियों की संख्या के लिए चर एन का प्रयोग करके नियम लिखा। शब्द चर का अर्थ है वह वस्तु जो विचरण यानी वेरी करती है, अर्थात बदलती है। चर का मान स्थिर नहीं है, यह विभिन्न मान ले यानी ग्रहण कर सकता है। हम चरों के बारे में और अधिक सीखने के लिए माचिस की तीलियों से बनाए गए प्रतिरूपों में से एक अन्य उदाहरण को देखेंगे। पृष्ठ 243।
ग्यारह दशमलव चार। माचिस की तीलियों के और प्रतिरूप। अमीना और सरिता तीलियों के इन प्रतिरूपों में रुचि लेने लगी हैं। अब वे अक्षर सी का एक प्रतिरूप बनाने का प्रयत्न करती हैं। एक सी बनाने के लिए वे तीन तीलियों का प्रयोग करती हैं, जैसा कि आकृति ग्यारह दशमलव दो एक में दर्शाया गया है। सारणी दो सी का एक प्रतिरूप बनाने के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या प्रदान करती है। सारणी दो, सी की संख्या, आवश्यक तीलियों की संख्या एक, तीन, दो, छह, तीन, नौ, चार, बारह, पाँच, पंद्रह, छह, अठारह, सात, इक्कीस, आठ, चौबीस, dash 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 dash. क्या आप उपरोक्त सारणी में छोड़ी गई रिक्त प्रविष्टियों को पूरा कर सकते हैं? सरिता ने यह नियम दिया, आवश्यक तीलियों की संख्या बराबर तीन एन। उसने सी की संख्या के लिए अक्षर एन का प्रयोग किया है। एन एक चर है जो मान एक, दो, तीन, चार इत्यादि ले सकता है। क्या आप सरिता से सहमत हैं? याद रखिए कि तीन एन वही है जो तीन गुणा एन है। इसके आगे अब अमीना और सरिता एफ का एक प्रतिरूप बनाना चाहती हैं। वे चार तीलियों का प्रयोग करके एक एफ बनाती हैं, जैसा कि आकृति ग्यारह दशमलव तीन एक में दर्शाया गया है। क्या आप एफ के प्रतिरूप बनाने के लिए अब कोई नियम लिख सकते हैं? तीलियों से बनाए जाने वाले वर्णमाला के अन्य अक्षरों और आकारों के बारे में सोचिए। उदाहरणार्थ यू, वी, त्रिभुज, वर्ग इत्यादि। इनमें से कोई पाँच अक्षर या आकार चुनिए और इनके तीलियों के प्रतिरूप बनाने के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या के लिए नियम लिखिए। पृष्ठ दो सौ चवालीस। ग्यारह दशमलव पाँच। चरों के और उदाहरण। हमने एक चर को दर्शाने के लिए अक्षर एन का प्रयोग किया है। राजू पूछता है, एम क्यों नहीं? एन में कोई विशेष बात नहीं है, किसी भी अक्षर का प्रयोग किया जा सकता है।
एक चर को दर्शाने के लिए किसी भी अक्षर M, L, P, X, Y, Z इत्यादि का प्रयोग किया जा सकता है। याद रखिए, एक चर वह संख्या है जिसका मान स्थिर नहीं होता। उदाहरणार्थ, संख्या पाँच या संख्या सौ या कोई अन्य दी हुई संख्या एक चर नहीं है। इनके मान स्थिर यानी निश्चित हैं। इसी प्रकार त्रिभुज के कोणों की संख्या का मान स्थिर है, जो तीन है। यह एक चर नहीं है। एक चतुर्भुज के कोणों की संख्या चार स्थिर है। यह भी एक चर नहीं है। परंतु उपरोक्त उदाहरणों जो हमने देखे हैं, में n एक चर है। यह विभिन्न मान एक, दो, तीन, चार इत्यादि ले यानी ग्रहण कर सकता है। आइए अब एक अधिक परिचित स्थिति में चरों पर विचार करें। स्कूल के बुक स्टोर से विद्यार्थी अभ्यास पुस्तिकाएँ खरीदने गए। एक अभ्यास पुस्तिका का मूल्य पाँच रुपए है। मुन्नू पाँच, अप्पू सात, सारा चार अभ्यास पुस्तिकाएँ खरीदना चाहती हैं। एक विद्यार्थी को बुक स्टोर से अभ्यास पुस्तिका खरीदने के लिए कितनी धनराशि की आवश्यकता पड़ेगी? यह इस पर निर्भर रहेगा कि वह विद्यार्थी कितनी अभ्यास पुस्तिकाएँ खरीदना चाहता है। विद्यार्थी मिलकर एक सारणी बनाते हैं। सारणी तीन, वांछित अभ्यास पुस्तिकाओं की संख्या, कुल मूल्य रुपयों में। एक, पाँच, दो, दस, तीन, पंद्रह, चार, बीस, पाँच, पच्चीस, डैश डैश, एम, पाँच एम, डैश डैश। एम अभ्यास पुस्तिकाओं की उस संख्या के लिए प्रयोग किया गया है जो एक विद्यार्थी खरीदना चाहता है। यहाँ एम एक चर है जो कोई भी मान एक, दो, तीन, चार इत्यादि ले सकता है। एम अभ्यास पुस्तिकाओं का कुल मूल्य निम्न नियम द्वारा दिया जाता है। कुल मूल्य रुपयों में बराबर पाँच गुणा वांछित अभ्यास पुस्तिकाओं की संख्या बराबर पाँच एम।
यदि मुन्नू पाँच अभ्यास पुस्तिकाएँ खरीदना चाहता है तो m बराबर पाँच लेकर हम कहते हैं कि मुन्नू को पाँच गुणा पाँच रुपए अर्थात पच्चीस रुपए अपने साथ ले जाने चाहिए ताकि वह बुक स्टोर से खरीदारी कर सके। पृष्ठ 245। आइए एक और उदाहरण लें। किसी स्कूल में गणतंत्र दिवस मनाने के अवसर पर बच्चे मुख्य अतिथि के सम्मुख सामूहिक ड्रिल का प्रदर्शन करने जा रहे हैं।
मुख्य अतिथि के सम्मुख
वे इस प्रकार खड़े किए जाते हैं कि एक पंक्ति में दस बच्चे रहें। आकृति ग्यारह दशमलव चार। इस ड्रिल में कितने बच्चे भाग ले सकते हैं? बच्चों की संख्या पंक्तियों की संख्या पर निर्भर करेगी। यदि एक पंक्ति है तो बच्चों की संख्या दस होगी। यदि दो पंक्तियाँ हों तो बच्चों की संख्या दो गुणा दस अर्थात बीस होगी।
यदि आर
यदि आर पंक्तियाँ हों तो बच्चों की संख्या दस आर होगी। यहाँ आर एक चर है जो पंक्तियों की संख्या प्रदर्शित करता है और यह मान एक, दो, तीन, चार इत्यादि ले सकता है। अभी तक हमने जितने उदाहरण देखे हैं उनमें एक चर को एक संख्या से गुणा किया गया है, परंतु विभिन्न स्थितियाँ ऐसी भी हो सकती हैं जहाँ संख्याओं को चरों में जोड़ा जाता है या चरों में से घटाया जाता है, जैसा कि नीचे देखा जा सकता है। सरिता का कहना है कि उसके कंचों के संग्रह में अमीना के कंचों के संग्रह से दस अधिक कंचे हैं। यदि अमीना के पास बीस कंचे हैं तो सरिता के पास तीस कंचे होंगे। यदि अमीना के पास तीस कंचे हैं तो सरिता के पास चालीस कंचे होंगे। हमें यह ज्ञात नहीं है कि अमीना के पास कितने कंचे हैं। उसके पास कंचों की संख्या कुछ भी हो सकती है, परंतु हम जानते हैं कि सरिता के कंचों की संख्या बराबर अमीना के कंचों की संख्या जमा दस है। हम अमीना के कंचों की संख्या को x से दर्शाएँगे। यहाँ x एक चर है जो मान एक, दो, तीन, चार, दस, बीस, तीस इत्यादि ले सकता है। X का प्रयोग करते हुए हम लिख सकते हैं कि सरिता के कंचे बराबर x जमा दस हैं।
Vyanjak x जमा दस को x धन यानी प्लस दस पढ़ा जाता है। इसका अर्थ है कि x का मान 20 है तो x जमा दस का मान 30 होगा। यदि x का मान 30 है तो x जमा दस का मान 40 होगा इत्यादि। Vyanjak x जमा दस को और अधिक सरल नहीं किया जा सकता है। X जमा दस को 10x से भ्रमित न हो, ये भिन्न भिन्न हैं। 10x में x को 10 से गुणा किया गया है। X जमा दस में 10 को x में जोड़ा गया है। हम इसकी जांच x के कुछ मान लेकर कर सकते हैं। उदाहरणार्थ, यदि x बराबर दो तो 10x बराबर 10 गुणा दो बराबर 20 है और x जमा दस बराबर दो जमा दस बराबर बारह है। यदि x बराबर दस तो 10x बराबर दस गुणा दस बराबर सौ है और x जमा दस बराबर दस जमा दस बराबर बीस है। पृष्ठ दो सौ छियालीस। राजू और बालू दो भाई हैं। बालू राजू से तीन वर्ष छोटा है। अगर राजू पंद्रह वर्ष का है तो बालू नौ वर्ष का है। हमें राजू की वर्तमान आयु ज्ञात नहीं है। इसका मान कुछ भी हो सकता है। मान लीजिए x राजू की वर्षों में आयु व्यक्त करता है। X एक चर है। यदि राजू की आयु वर्षों में x है तो बालू की आयु वर्षों में x घटा तीन है। Vyanjak x घटा तीन को x ऋण यानी माइनस थ्री पढ़ा जाता है। जैसा कि आप आशा करेंगे, जब x का मान बारह है तो x घटा तीन का मान नौ है, और जब x का मान पंद्रह है तो x घटा तीन का मान बारह है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.